गुड इवनिंग मेरा देश के तमाम जो युवा पीढ़ी है, सबसे पहले मेरा YouTube channel way to success platform में मैं आप लोगों को स्वागत करता हूँ। आज एक जो नोटिफिकेशन रिगार्डिंग जो एक ऑल इंडिया गवर्नमेंट जॉब जो कि आपका यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जो bihar regimental centre danapur cantt जो कि पटना में स्थित है, उनकी तरफ से ये जो है कि नोटिफिकेशन निकला है। इसमें वेरियस कुछ वैकेंसीज है, उस वैकेंसीज का जो डिटेल्स, तमाम जो डिटेल जो डिटेल इन्फॉर्मेशन है, मैं आप लोगों को पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। जैसे कि ये जो वैकेंसीज है इसमें सिविलियन डिफेंस है, डिफेंस सिविलियन एम्प्लॉयज़ है, मतलब आर्मी में सिविल एज ए सिविलियन उनको काम करना होगा। और ये मिनिस्टर ऑफ डिफेंस के अंदर में आता है, बिल्कुल परमानेंट जॉब है, इसमें कोई शक या सवाल या शंका आपको होना नहीं चाहिए। परमानेंट जॉब है, बट इतना है कि दो, दो ईयर्स का इसमें टू इयर्स का प्रोबेशन पीरियड रहेगा और टू ईयर प्रोबेशन पीरियड आप जैसे टू ईयर्स से हो जाएंगे उसके बाद आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्के हो जाएंगे, आपको कोई हटा भी नहीं सकता जब तक आप जब तक आप पूरी सर्विस नहीं कर लेते। चलिए, इस नोटिफिकेशन में जो डिटेल्स, एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है, पूरा नोटिफिकेशन इसका आया नहीं है। इसका एक सेकंड पार्ट वीडियो में बनाऊंगा, जब इसका पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा तो कंप्लीट डिटेल्स जो है और जो बचा हुआ डिटेल्स, जो बैलेंस डिटेल्स है उसमें मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं, इस पदवी के लिए एलिजिबल जो है इंडियन सिटीजन्स, इंडिया की हर कोने से, हर स्टेट से, हर एक का जो यूनियन टेरिटरी से बच्चे इसमें इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये किसी एक पर्टिकुलर स्टेट के लिए नहीं है, ये मिनिस्टर ऑफ डिफेंस में सिविलियन डिफेंस की नौकरी है। तो इसमें पोस्टिंग आपका जहाँ पे वैकेंसी देखा जाएगा वहाँ आपको पोस्ट किया जा सकता है। तो इसलिए आपको आ, किसी प्रकार का शंका नहीं होना चाहिए कि इसमें सिर्फ बिहार का बच्चे ही करेंगे, ऐसे नहीं है, ऑल इंडिया की वैकेंसी है। चलिए, इसका डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन को शुरू करने से पहले मैं तमाम जो मेरा व्यूअर्स है, जो जो विजिटर्स है मेरा चैनल को जो विजिट करते हैं, लगातार जो विजिट करते हैं या जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, इन्होंने तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि यहाँ से जॉब से रिलेटेड जब भी कोई नोटिफिकेशन मैं अपलोड करूँ तो उसका इमीडिएट नोटिफिकेशन आप, आप लोगों के पास पहुँचे। क्योंकि मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि लगातार जो है ऑन रेगुलर बेसिस पे मैं जब जॉब नोटिफिकेशन का वीडियो शेयर करते रहता हूँ, तो मैं चाहता हूँ इसका नोटिफिकेशन आपको पहुँचे, आपको उसके बारे में जानकारी हो। दूसरी दूसरी एक बात कहना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है इसको लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए आपका जो फ्रेंड्स के फ्रेंड्स के बीच में या जो रिलेटिव्स के बीच में इसको शेयर कीजिए। शेयर करने से हो सकता है उनमें से कोई ना कोई ऐसा बच्चा होगा जो एलिजिबल इसके लिए होगा। ऐसा तो नहीं कि हमारा देश में कोई बच्चा एलिजिबल नहीं है, है ना। तो आ, तो ये रिक्वेस्ट मैं ज़रूर करना चाहूँगा, क्योंकि आपका एक शेयर की वजह से हो सकता है किसी एक कैंडिडेट्स को इसकी जानकारी मिल जाए, हो सकता है इसमें उसका सिलेक्शन भी हो जाए, ठीक है। तो इतना तो आपको एक इंसानियत के नाते करना चाहिए, ठीक है।
अभी देखते हैं इसका कुछ जो शॉर्ट नोटिस में जो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन कुछ है उसको देखते हैं क्या क्या है। जैसे कि यहाँ पे जो वैकेंसी की बात किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं दिखाना चाहूँगा। सबसे पहला जो वैकेंसी कुक है, सेकंड वैकेंसी आप बी में जैसे वाशरमैन है, आपका सी में बार्बर हो गया, आपका सफाई वाला, और फिफ्थ में आपका होता है कारपेंटर। ये जो है ये ट्रेड्समैन है, tradesman vacancy as a civilian defence, आप, आप, आप लोगों को सिविलियन के तौर पे काम करना होगा। इसके लिए कोई फिजिकल टेस्ट आपके, आपको नहीं देना होगा, कोई भी फिजिकल टेस्ट आपके लिए लागू नहीं है, ठीक है। आप सिविल ड्रेस में रहेंगे, इसमें आपको जो आर्मी का यूनिफॉर्म इसमें पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, सिविल ड्रेस में आपको काम, काम करना होगा, ठीक है। अच्छा, सबसे पहला जो वैकेंसी की अगर बात करें, ये आपका कुक है। इसके लिए देखिए चार वैकेंसी यहाँ पे रखा गया है। दो वैकेंसी उसमें you are unreserved category के लिए, एक आपका शेड्यूल कास्ट के लिए, एक आपका ओबीसी के लिए, ठीक है। ये वैकेंसी इस तरह रखा गया है। उसमें देखिए जो 18 से इसमें जो न्यूनतम जो उम्र है, जो आयु है, वो 18 साल होना चाहिए, अधिकतम जो है 25 साल होना चाहिए, ठीक है। ये आपका अनरिजर्व कैटेगरी, जो ये अनरिजर्व कैटेगरी का जो बच्चे हैं उनको 18 साल से 25 साल होना चाहिए। ओबीसी कैंडिडेट्स है, मान लो यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट्स को दिया है, उसको तीन साल का छूट मिलेगा एज रिलैक्सेशन में, तो 25 प्लस तीन अट्ठाईस साल तक वो इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और जो एस सी एस टी के लिए पाँच साल का इसमें छूट दिया गया, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, तो एस सी एस टी वाले बच्चे तीस साल तक इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए, इसके लिए क्वालिफिकेशन की जरूरत है, मैट्रिकुलेशन होना चाहिए और मस्ट हैव नॉलेज, उनको नॉलेज होना चाहिए इंडियन कुकिंग जो प्रोफिशिएंसी इन ट्रेड, उनका जो कुक ट्रेड में इंडियन का जो कुकिंग स्टाइल्स और पैटर्न, कुकिंग पैटर्न, ये तमाम चीज़ें उनको पता होना चाहिए और उनका ट्रेड प्रोफिशिएंसी भी मतलब स्किल्ड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी जो है वाशरमैन वैकेंसी है। इसमें देखिए जो वाशरमैन की वैकेंसी, इसमें एक ही वैकेंसी है वाशरमैन का, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो कि आपका ओबीसी कास्ट के लिए, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। तो अदर बैकवर्ड क्लासेस का जो उम्र होगा, देखिए ये जो 18 से 25 साल, ये आपका जो जनरल कैंडिडेट्स के लिए, ओबीसी के लिए तीन साल छूट के हिसाब से आपको देखिए 25 प्लस थ्री अट्ठाईस साल तक ये ओबीसी कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनका देखिए क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होना चाहिए और must be able to wash the military and civilian clothes thoroughly well, ठीक है। इसमें उनको जो मिलिट्री, मिलिट्री जो, जो क्लॉथ है उसको साफ साफ करना आना चाहिए, सिविल जो कपड़े हैं या मिलिट्री क्लॉथ है उसको साफ अच्छे से ढंग से साफ करना उनको आना चाहिए। तीसरा जो वैकेंसी आपका बार बार है, जिसको नाई कहते हैं, ठीक है, इसमें एक वैकेंसी है और ये जो आपको दिया गया है, सॉरी आपका तीन वैकेंसी है, आपका ये तीन वैकेंसी है, तीन में से एक वैकेंसी आपका अनरिजर्व कैटेगरी को दिया गया, एक हो गया आपका एससी शेड्यूल कास्ट और एक वैकेंसी आपका ओबीसी के लिए। तो ठीक है, तो ये जो वैकेंसी है, तीन वैकेंसी है, इसमें देखिए जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो बंदा है वो अट्ठारह से पच्चीस साल तक इसमें आवेदन कर सकते हैं, जो ओबीसी कैटेगरी के बंदे, बंदे वो पच्चीस प्लस तीन अट्ठाईस साल तक आवेदन कर सकते हैं। एससी जो एससी कैंडिडेट शेड्यूल कास्ट को पाँच साल छूट मिलता है, पाँच साल छूट के साथ पच्चीस प्लस फाइव तीस ईयर तक आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इनके लिए मैट्रिकुलेशन पास चाहिए और ट्रेड प्रोफिशिएंसी चाहिए, ठीक है। और इसमें वन ईयर का experience in trade, one year जो है इन्होंने इस जो जो नाइक जो बार्बर का जो जॉब है उसमें उन्होंने ट्रेड के ऊपर उन्होंने काम किया करके एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट जो कैटेगरी आता है सफाई वाला है। देखिए डी कैटेगरी में आपका सफाई वाला जो कि इसमें वैकेंसी भी तीन है। एक वैकेंसी आपका ये देखिए, एक वैकेंसी ये किसको मिला है अभी दिखाना चाहूँगा। एक वैकेंसी आपका ये होता है एससी के लिए और एक वैकेंसी आपका एसटी और एक ओबीसी, ये तीनों कैटेगरी के लिए दिया है। एससी देखिए, एससी ये आपका, ये देखिए एससी के लिए हो गया, ये एक वैकेंसी आपका एसटी के लिए, एक वैकेंसी आपका ओबीसी के लिए, ठीक है। इसमें अनरिजर्व कैटेगरी के बच्चे नहीं है तो इसलिए 18 से 25 साल तक अनरिजर्व कैटेगरी को ही मिलता है। ओबीसी वालों को 28 साल तक दे सकते हैं तीन साल छूट के साथ। एस सी एस टी पाँच साल के छूट के साथ 30 साल तक ये लोग आवेदन कर सकते हैं। जो कैंडिडेट्स एलिजिबल कैंडिडेट्स और इंटरेस्टेड कैंडिडेट है तो है, है तो आप इसमें पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए देखिए एजुकेशन जो क्वालिफिकेशन है वो मैट्रिक पास होना चाहिए, ठीक है। और इनका conversant with the duty of सफाई वाला, सफाई वाले की ड्यूटी के बारे में अच्छी खासी जानकारी होना चाहिए। वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए इस ट्रेड में, सफाई वाले के ट्रेड में कि उन्होंने वन ईयर एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस प्रदान करना होगा, ठीक है। देखिए इसमें जो कारपेंटर है, कारपेंटर की अगर देखोगे तो एक ही वैकेंसी है, वो जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए मिला है, उनको 18 से 25 साल तक इसमें आवेदन कर सकते हैं। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है मैट्रिक पास है, मैट्रिक पास होना चाहिए। Certificate from industrial training institute और national council of vocational training in this trade और आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो कारपेंटर ट्रेड के लिए आपको मैट्रिक के मैट्रिक पास के साथ साथ आपको आईटीआई सर्टिफिकेट जो कंसर्न कारपेट का, जो कारपेंटर ट्रेड में, कारपेंटर ट्रेड में किसी भी जो इंस्टीट्यूशन जैसे national council of vocational training हो या स्टेट, स्टेट जो वोकेशनल ट्रेनिंग, स्टेट का जो काउंसिल ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग से इंस्टीट्यूट से आप अगर आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास है कारपेंटरशिप का, तो आप इस पद के लिए बिल्कुल जो है आवेदन कर सकते हैं। ऐसे ही अगर कुल मिला के अगर पूरा पद देखा जाए इसमें बारह वैकेंसी है। और इसका जो आवेदन करने का तरीका ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है। ये बिल्कुल प्योरली ऑफलाइन में आपको करना होगा, ठीक है। इसमें एक चीज़ बताया गया, देखिए टू पॉइंट में बताया, for further details and application forms visit जो इंडियन आर्मी का वेबसाइट में इन्होंने बोला है। मैं अभी फ़िलहाल चेक किया था इंडियन आर्मी का जो वेबसाइट में, उसका जो बैलेंस जो मतलब इसमें नोटिफिकेशन है वो नहीं मिला, अभी अपलोड शायद हुआ नहीं है, ठीक है। तो शायद एक दो दिन में वो अपलोड हो जाएगा। जैसे अपलोड होगा इसका सेकंड पार्ट में उसका फॉर्म फॉर्म और जो बच्चे कुछ डिटेल्स है, जनरल इंस्ट्रक्शंस है और आपका सिलेक्शन प्रोसेस है, तमाम चीज़ों के इसमें मैं जो है एक सेकंड पार्ट का एक वीडियो बनाऊंगा, इसका बना दूंगा।
बाकी एक चीज़ इसमें जान लीजिए, जैसे पॉइंट थ्री में दिया है last date for submission of application by speed post, आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट में भेजोगे, बट इसका लास्ट डेट जो होगा तेरह मई दो हज़ार बाईस। तेरह मई 2022 तक आप इस पद पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स जो भारत के किसी भी कोने से, किसी भी स, स, मतलब स्टेट से या किसी भी यूनियन टेरिटोरी से, टेरिटोरी से इंडियन जो मेल फीमेल बोथ कैंडिडेट्स इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका जैसे इंडियन आर्मी का वेबसाइट में जैसे इसका फॉर्म आ, मतलब अपलोड हो जाएंगे या जो बाकी इंस्ट्रक्शंस जैसे अपलोड हो जाएंगे उसका नेक्स्ट वीडियो एक बना के मैं आप लोगों के पास शेयर कर दूंगा, आप लोग इसमें बाकी जो चीज़ें जान लेंगे। इसमें मोटे तौर पे मैं बताना चाहूँगा इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर्स रहेंगे, सिलेक्शन प्रोसीजर में एक नॉर्मल सा एक टेस्ट होगा, आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद आपको एक देखा जाएंगे आपको ट्रेड प्रोफिशिएंसी जिसको स्किल टेस्ट, एक स्किल टेस्ट करवाए जाएंगे, जो वो आपका रिक्रूटिंग जो बॉडी है, जो बोर्ड है, वो करवाएंगे, एक स्किल टेस्ट करेंगे। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद एक नॉर्मल मेडिकल जो है एग्जामिनेशन भी आप लोगों का होगा। तो आपका जो स्टेजेस ऑफ एग्जाम, जो सिलेक्शन प्रोसेस है, मैं यहाँ से बता दिया, तकरीबन यही रहेगा, क्योंकि बाकी जो आर्मी से डिफेंस सिविलियन का जो नोटिफिकेशन मैं मैंने देख चुका हूँ, इस तरह रहेंगे। सबसे पहला होगा आपको जब से शॉर्ट लिस्टिंग करेंगे, जैसे आपका एप्लीकेशन पहुंच जाएंगे, आपको on the basis of the जो डॉक्यूमेंट आपने दिया है उनका मार्क बेस पे आपको शॉर्ट लिस्ट करेंगे। जितना वैकेंसी है कम से कम उसका आसपास टेन टाइम्स बंदों को जो है शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। और उसके बाद इसके लिए आपको कोई फिजिकल टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, बट इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा। जैसे आपका स्क्रूटिनाइज हो जाएंगे, आपको कॉल अप लेटर्स जाएंगे, कॉल लेटर्स आपका घर में जाएंगे। वो कॉल लेटर्स में सारे चीज़ उसमें होगा कि आपका कहाँ जो पहुँचना होगा, कौन सी डेट में पहुंचना होगा, कौन सी टाइम पे आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। ठीक है, रिटन एग्जामिनेशन में जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे उसके बाद उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में आपको तमाम जो डॉक्यूमेंट में आपका मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, जो बच्चे ईडब्ल्यूएस में है, जो ओबीसी में है, ओबीसी जो एससी एसटी में है, अपना कास्ट सर्टिफिकेट, तमाम जो जो आपका डॉक्यूमेंट्स है इन ओरिजिनल आप लोगों को लेके उसी टाइम पे पहुँचना होगा। ठीक है, और उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्किल टेस्ट किया जाएंगे, जिसको ट्रेड टेस्ट कहते हैं, देखा जाएंगे। उसके साथ साथ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते ही आपका मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाएंगे। जो बच्चे मेडिकल उसमें फिट पाए जाएंगे और रिटन एग्जाम आपका जो मेरिट लिस्ट बनेगा बेस्ड ऑन रिटन एग्जाम, जो रिटन एग्जाम को बेस करके आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। बाकी आपका ट्रेड टेस्ट आपका ये क्वालिफाइंग नेचर है, ठीक है, ये जो क्वालिफाई होना चाहिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका तमाम डॉक्यूमेंट ठीक ठाक पाया जाना चाहिए और मेडिकल मेडिकल या फिट होना चाहिए। इन इन तमाम जो कंडीशन में जो बच्चे मतलब फिट फॉर हो जाएंगे उन बच्चों को सिलेक्शन लेटर जो ज्वाइनिंग लेटर भेज दिया जाएगा। ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग लेटर प्राप्त करते हैं उनको उसमें डेट, आपको वेन्यू कहाँ पहुँचना है, क्या करना है और कौन से दिन आपको पहुँचना होगा, ये तमाम चीज़ें उसमें लिखा होगा। सिर्फ इसमें रह गया कि आपको एक फॉर्मेट, बाकी सारे चीज़ मैंने कवर कर दिया हूँ। बाकी से एक फॉर्मेट जो है एप्लीकेशन का फॉर्मेट इसमें अभी अपलोड हुआ नहीं इंडियन आर्मी का वेबसाइट में, जैसे होते ही मैं एक एक नया वीडियो में उसका फॉर्मेट और कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस जो भी होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर तो मोटे तौर पे मैंने बता दिया हूँ, और जो बाकी है इसके अलावा जो अगर कोई चीज़ मेरे को लगेगा उस नोटिफिकेशन में है जो मैं बताया नहीं, उसको भी मैंने शेयर कर दूंगा। ठीक है, इसके साथ इस वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।